Hello friend, आज बनाएंगे बहुत ही क्रिस्पी एंड चटपटा कुरकुरा मज़ेदार नाश्ता जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट लगते हैं और बहुत ही ज़्यादा कम टाइम लगता है। आप देख सकते हो पाँच मिनट में ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है और बहुत बच्चे हों बड़े सबको ये नाश्ता ना बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं रेसिपी को। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इधर हमने रेसिपी को बनाने के लिए एक कटोरी भरकर सूजी ली है। बारीक वाली आपको सूजी लेनी है, बारीक नहीं है तो मिक्सी में आप चला सकते हो। उसके बाद लेंगे एक बड़ा सा बाउल, बर्तन को ऐसा ले लेना है। उसके बाद सूजी को इसमें डाल देना है। सूजी डालने के बाद आधा कटोरी भरकर इसमें बेसन डालेंगे। मेजरमेंट आप एक ही बर्तन से कर लीजिएगा, तभी नाश्ता अच्छा बनेगा। उसके बाद डालेंगे आधा कटोरी भरकर इसमें दही, आधा कटोरी भरकर ही पानी डालेंगे इसमें। उसके बाद सारी चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स करना है बैटर के साथ, क्योंकि ना इसमें लम्स वगैरह बिल्कुल भी नहीं पड़ने चाहिए, इसलिए अच्छे से कंटिन्यू इस तरीके से फेंटेंगे तो बिल्कुल भी लम्स वगैरह नहीं पड़ेंगे। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो इस तरीके की आपको रखनी है। उसके बाद इसको हमें ढक के पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ना है ताकि सूजी ना अच्छे से फूल जाए। पाँच से दस मिनट हो चुके हैं, सूजी भी अच्छे से फूल चुकी है, आप देख सकते हो। उसके बाद इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, दो से तीन ग्रीन चिली डालेंगे बारीक कटी हुई इसमें, एक इंच अदरक ग्रेट करके ली थी उसको डाल देना है, एक टमाटर डालेंगे बारीक कटा हुआ। अगर आप अदरक नहीं खाना पसंद करते हो तो स्किप कर सकते हो। उसके बाद एक गाजर को हमने ग्रेट करके लिया था उसको भी डाल देना है। सारी चीज़ों को अच्छे से इसके साथ हमें मिक्स कर देना है। अगर कोई सी सब्जी नहीं है तो स्किप कर सकते हो। उसके बाद डालेंगे एक चौथाई चम्मच साबुत जीरा, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे थोड़ा सा, और सारी चीज़ों को अच्छे से मसाले के साथ मिक्स कर देना है। मसाले इसमें बहुत ही कम पड़ने वाले हैं। थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालेंगे यहाँ पे, इसकी जगह पे आप इनो का भी यूज कर सकते हो। ऊपर से थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। बेकिंग सोडा से क्या होता है ना, नाश्ता बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी बनता है। बैटर बनकर रेडी हो चुका है। अभी इसे ले चलते हैं हम गैस की तरफ। इधर हमने पैन ले लिया है और गैस को ऑन कर देंगे। एक चम्मच भरकर ऑयल डालेंगे, बहुत कम ऑयल इसमें पड़ने वाला है। अच्छे से ग्रीस कर देना है। उसके बाद थोड़ा सा तिल डाल देंगे सफ़ेद वाला और करी पत्ता। अगर आपके पास ब्राउन तिल है तो वो भी यूज कर सकते हो। उसके बाद बैटर को इस तरीके से सेंटर में डालेंगे। इसको ऐसा फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, सेंटर में इस तरीके से डालते जाओ तो राउंड शेप में अपने आप से ये आ जाता है और साइड से थोड़ा बहुत सेट कर सकते हो। उसके बाद लिड लगा के ढक देना है। एक से डेढ़ मिनट के लिए गैस को मीडियम फ्लेम पे करके पकने देना है। एक से डेढ़ मिनट होने के बाद लिड को हटाना है, नाश्ते को चेक कर लेना है। ऊपर से भी सिक चुका है, हल्का सा ऑयल लगा देना है ऊपर से हल्का हल्का। उसके बाद नाश्ते को पलट देना है।
आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है नाश्ते में, देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और दूसरी तरफ भी हल्का सा दबाते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेक लेना है। आप देख सकते हो दूसरी तरफ भी बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है नाश्ते में। और उलट पलट करके अच्छे से दोनों तरफ गोल्डन ब्राउन कलर आने तक नाश्ते को सेक लेना है। इधर हमारा नाश्ता प्यारा सा बनकर रेडी हो चुका है। देखने में तो बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है, खाने में तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। बचे हुए भी ऐसे ही सेम सेक लेंगे। इधर हमारा सारा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। अभी इसे हम कर लेते हैं सर्व। आप इस नाश्ते को छोटी मोटी भूख हो उसमें बना सकते हो या मॉर्निंग में आप नाश्ते के तौर पे भी इसे बना के खा सकते हो। बहुत ही झटपट से बन जाता है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट लगते हैं। बाहर से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो घर में इंग्रेडिएंट होते हैं उनसे ये नाश्ता बनकर झटपट से रेडी हो जाता है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है थोड़ी सी भी तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, bell icon को प्रेस कर लेना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank for watching. मिलते हैं आपको अगली वीडियो।